Electron with mass m naught move with speed. अब एक इलेक्ट्रॉन है वो कुछ ज़्यादा ही स्पीड से मूव कर रहा है, पॉइंट एट सी से मूव कर रहा है यार, बराबर है। एक इलेक्ट्रॉन है वो बहुत हाई स्पीड से मूव कर रहा है, अप्रोच टू लाइट के स्पीड से मूव कर रहा है, तो इट्स मास, अब मूविंग मास, अब ये जो है अब थोड़ा सा हम लोग के सिलेबस से ये हट कर है, तो ये eight upon ten by c that is four c upon five, ये क्या है, एक स्पीड है जो कि लाइट के स्पीड के आसपास है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो क्वेश्चन है वो रिलेटिविस्टिक से होगा। रिलेटिविस्टिक मास जो है m moving mass equal to m one minus v by c का स्क्वायर अंडर रूट। तो ये मूविंग मास ये क्या है, एम किसी पार्टिकल के जो लाइट के आसपास स्पीड से मूव कर रहा है, बहुत हाई स्पीड से मूव कर रहा है, तो वन माइनस वी बाई सी और एम नॉट क्या है, रेस्ट मास है। तो इलेक्ट्रॉन का एम नॉट अगर रेस्ट मास है, रेस्ट मास यहाँ दिया हुआ है, तो इस फार्मूले का यूज करेंगे और इसका डेरिवेशन हमारे सिलेबस में नहीं है, तो ये थोड़ा सा आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन इसको मैं बोल सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि <clears throat> तो वन बाई वी की value that is four c upon five और सी अंडर रूट का स्क्वायर और ये अंडर रूट, तो सी ने सी को ख़त्म कर दिया और ये फाइव ऊपर चला गया, तो five m naught that is, और यहाँ से फाइव और ये ट्वेंटी फाइव और माइनस सिक्सटीन अंडर रूट मतलब नाइन, तो ये five m naught by three, this is the moving mass. अगर इतनी वेलोसिटी से मूव करता है तो उसकी मूविंग मास इतनी है। हमेशा याद रखो कि आइंस्टाइन का कहना था कि अगर वेलोसिटी बढ़ा देते हैं तो मास इंक्रीज हो जाती है इस इक्वेशन से, पर क्लासिकल फिजिक्स में, न्यूटोनियन फिजिक्स में ये अजम्पशन छिपा रहता है।